Hello friends, welcome back to my channel. Friends, पहले भी मैंने आपके साथ बहुत सारे ऑयल शेयर किए हैं और मुझे उम्मीद है कि आपको उनसे काफ़ी फ़ायदा मिला होगा। तो आज मैं आपके लिए एक और ऑयल लेकर आई हूँ जिसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। ये जो ऑयल मैंने बनाया है, ये मैंने तिल के तेल में कुछ चीज़ें डालकर तैयार किया है। और आप जानते ही हैं कि सर्दियों में तिल का जो तेल है वो हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा होता है, क्योंकि जो तिल का तेल है उसमें ओमेगा थ्री और ओमेगा सिक्स फैटी एसिड्स होते हैं, जो कि हमारे जो हेयर लॉस की प्रॉब्लम को दूर करते हैं, बालों को पतला होने से बचाते हैं और उनकी ग्रोथ में भी काफ़ी हद तक हेल्पफुल हैं। तिल के तेल से हमारे जो बालों का नेचुरल मॉइस्चर है वो बना रहता है, ड्राइनेस दूर होती है, हमारे जो स्कैल्प में पपड़ी हो जाती है, खुजली होती है, किसी तरह की इन्फेक्शन है तो यह उसे दूर करता है। इस ऑयल को बनाने के लिए मैंने यूज़ किए हैं जायफल। जी हाँ, ये है जायफल जो कि हम बच्चों को सर्दी ज़ुकाम से बचाने के लिए पीस कर देते हैं। तो इससे हम जब ऑयल बनाएंगे सर्दियों में इस ऑयल को आप यूज़ करके देखना इसका कितना फ़ायदा होगा आपको। और जो दूसरा इंग्रेडिएंट मैं यूज़ कर रही हूँ वो है जावित्री। ये जो जावित्री है ये भी तासीर जो होती है इसकी वो गर्म होती है। सर्दियों में इसका ऑयल बनाकर अगर आप लगाते हैं तो आपको सर्दी ज़ुकाम भी नहीं होगा और आपके बालों की ग्रोथ के लिए भी दोनों इंग्रेडिएंट्स बहुत अच्छे हैं। और अब मैं 200 हंड्रेड एम एल सेसमी ऑयल ले रही हूँ, तिल का तेल। अब ये जो जायफल है इसे हमने दरदरा सा कर लेना है। ये जो जावित्री है या जायफल है, इन दोनों में ही एंटी माइक्रोबियल, एंटी इन्फ्लामेटरी और एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं, जो कि हमारी स्कैल्प की इन्फेक्शन को दूर करती हैं और डैंड्रफ को भी दूर करती हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो जावित्री है ये हमने लिया है और ये अब मैंने जो जायफल आपके सामने मैंने दरदरा किया वो है। अब एक इंग्रेडिएंट हमने और लेना है, वो है ये काली मिर्च। काली मिर्च भी आपने इस ऑयल में ज़रूर डालनी है। थोड़ी सी ये मैंने मोटी पीसी हुई ली है। अब इस ऑयल को हमने एक बर्तन में डाल लेना है और फिर आप गैस ऑन कर दीजिए। आपने इस ऑयल को बिल्कुल लो फ्लेम पर ही बनाना है, ध्यान रखना। और इस ऑयल में अब मैं डाल रही हूँ ये जावित्री। ये लगभग 10 ग्राम जावित्री है। 200 ml में हमने 10 ग्राम जावित्री डाली है और ये दो से तीन अपने जायफल डाल देने हैं पीस कर।
थोड़ा सा आपने दरदरा सा कर लेना है इसे। और अब ये जो काली मिर्च है, ये भी थोड़ी सी मोटी पीसी हुई है, ये भी आप इसमें डाल दीजिए। आप कहीं सोच रहे होंगे कि ये काली मिर्च क्यों डाल दी अब इसमें। काली मिर्च के भी हमारे बालों के लिए काफ़ी फ़ायदे हैं। काली मिर्च में कुछ ऐसे गुण पाए जाते हैं जो हमारे हेयर फॉल को कम करते हैं। कभी कभी आपने देखा होगा कि गंजापन आ जाता है कहीं कहीं से पैचेस बन जाते हैं, बाल उड़ जाते हैं तो ये उस प्रॉब्लम को भी दूर करती है। इसमें विटामिन बी होता है, सी और पोटेशियम भी पाया जाता है और इसके साथ साथ इसमें एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं जो कि हमारे बालों को समय से पहले सफ़ेद होने से बचाते हैं। इस ऑयल को जैसे ही आप गैस पर रखेंगे, आपने इसमें सारे इंग्रेडिएंट्स साथ में ही डाल देने हैं और लो फ्लेम पर ही इसे पकाना है। जैसे ही लो फ्लेम पर एक बॉईल आ जाए तो आपने इसे पाँच से सात मिनट बनाने के बाद गैस ऑफ कर देना है। एक बात मैं आपको और बता दूं, अगर आपके यहाँ अच्छी धूप निकल रही है तो आप इसे धूप में 10-15 दिन रख कर भी इसे बना सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले भी एक ऑयल बताया था, वो मैंने ब्रह्मी और भृंगराज से बनाया था धूप में रखकर। सेम वैसे ही आप इस ऑयल को भी बना सकते हैं। अब सर्दियों के कारण कितने दिन हो गए हैं यहाँ ढंग से धूप नहीं निकल रही है, तो मैंने ये ऑयल इस तरीके से बना लिया है। तो अब देखिए ये तेल जो है हमने ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। इसे एक से दो दिन तक ऐसे ही पड़ा रहने दीजिए। जो इसके इंग्रेडिएंट्स हैं वो इसमें अच्छी तरह से इन्फ्यूज़ हो जाएंगे तब तक के लिए। अब लगभग दो दिन हो चुके हैं, तो अब ये ऑयल जो है वो अच्छी तरह से रेडी हो चुका है। इसे आपने एक कांच के कंटेनर में भर लेना है। पहले हम इसे एक बाउल में डाल लेते हैं तो वो इजीली कंटेनर में ट्रांसफ़र हो जाएगा। आप इसे एक कॉटन क्लॉथ की हेल्प से भी छान सकते हैं, जैसे भी आपको इजी लगे आप इसे छान लीजिए। ये देखिए अब ये ऑयल बनकर रेडी हो चुका है। इसे आपने एक कांच के कंटेनर में, एयर टाइट कांच का कंटेनर लीजिए और उसमें आप भरकर इसे रख लीजिए और पूरी सर्दियों में आप इस ऑयल को यूज़ कीजिए और इसके जो फ़ायदे आपको मिलने वाले हैं वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करना और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लेना।